तो चलिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि sbi का स्टेटमेंट कैसे देखें। अगर आप भी अपना S B I S B I bank का स्टेटमेंट चेक करना चाहते हैं, अपने बैंक बैलेंस का, कि हमारा स्टेटमेंट जो कितना पैसा कटा है, कितना बचा है, कब कब हमारा पैसा कट रहा है, आप पूरा छः मंथ का या पूरा साल भर का तीन सौ पैंसठ दिन का आप अपना bank statement निकालना चाहते हैं तो आप इजीली निकाल सकते हैं। अगर आप भी इस sbi, अगर आपके sbi में आपका अकाउंट है और आप चाहते हैं कि हम अपना छः मंथ का या आप साल भर के या तीन सौ पैंसठ दिन का स्टेटमेंट निकालना चाहते हैं तो इजीली निकाल सकते हैं। आज हम आपको निकाल कर दिखाऊंगा, दिखाएंगे लाइव कि कैसे आप अपना sbi का स्टेटमेंट निकाल सकते हैं और देख सकते हैं। पूरा आपको क्लियरली दिखाने वाला हूँ। इस वीडियो पर लास्ट तक बने रहिएगा और पूरा हम आपको दिखाएंगे कि कैसे आप बिना bank जाइए हुए, बिना bank विजिट किए हुए आप घर बैठे हुए bank statement निकाल सकते हैं कि आपका बैंक बैलेंस कितना बचा है, कितना नहीं, सारा चीज़ आप जो कि देख सकते हैं। और बहुत लोगों की क्या होती है कि उनको अगर बैलेंस चेक करना होता है या कुछ पैसा कट गया, उनको जानकारी नहीं होता, तो उनको डायरेक्टली bank जाना पड़ता है और अब आपको पता है कि bank जाने के बावजूद आपको पूरा समय बीत जाता है। दूसरी बात है कि आपको या तो वहाँ से स्टेटमेंट निकाल कर दिया नहीं जाएगा, या तो आपको मेन बैलेंस बता दिया जाएगा आपका कितना टोटल बैलेंस है, या तो आपको बोला जाएगा कि अपने पासबुक का प्रिंट आउट करा लीजिए। बट हम आपको बताएंगे कि बिना bank जाए हुए जैसे आप पासबुक में प्रिंट कराते हैं सब चीज़ आपको पता चलता है, उस तरह से आप यहाँ अपना bank statement निकाल सकते हैं, वो भी पीडीएफ के साथ। तो चलिए कैसे निकालना है हम आपको इस वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, आपको क्रोम ब्राउजर को ओपन करना होगा। तो चलिए हम यहाँ से ओपन कर लेते हैं। उसके बाद आपको क्रोम ब्राउजर ओपन कर देना है। ओपन करने के बाद अब आपको क्या करना होगा, पहले नंबर तो आपको यहाँ लिखना होगा एस sbi, उसके बाद ऑनलाइन आपको लिखकर सर्च कर देना। sbi ऑनलाइन लिखकर आपको सर्च कर देना होगा। सर्च करने के बाद अब आपको क्या करना होगा, स्क्रॉल करते नीचे की ओर आ जाना है। आने के बाद आप देख सकते हैं स्टेट bank ऑफ इंडिया और आपको नीचे एक ऑप्शन मिल जाती है न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन, ठीक है, न्यू यूजर रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिल जाती है। तो आप यहाँ से भी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं और यहाँ से भी कर सकते हैं, ठीक है। अगर आप न्यू यूजर हैं तो उसके लिए अब आपको क्या करना होगा, पहले नंबर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक कर पर आपको क्लिक कर देना होगा, ओके पर आपको क्लिक करना होगा। अब यहाँ से थोड़ा सा और आप यहाँ डिटेल में समझिए, अगर आप अगर आप अगर आप अभी तक yono sbi को लॉगिन नहीं किए हैं या रजिस्ट्रेशन नहीं किए हैं तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, पहले नंबर आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा। तो रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको न्यू यूजर पर क्लिक करके उसके बाद आपको यहाँ आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना होगा। अब जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो आपको नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। नेक्स्ट पेज खुलने के बाद अब आपको क्या करना होगा, नेक्स्ट पेज खुलने के बाद अब आपको क्या करना होगा, अब यहाँ आपको पूरे अपने bank का डिटेल्स यानी अपना पूरा जानकारी यहाँ देना होगा। तो जानकारी में आपको क्या क्या देना होगा वो हम आपको बताते हैं, क्लियर ही कर देते हैं। आपको यहाँ देना होगा bank account, IFSC code, branch code, country आपको चूज करना होगा। देखिए आईएफएससी कोड आपको देखिए, सॉरी सी सी I F number क्या होती है और आईएफएससी नंबर क्या होती है। आईएफएससी नंबर दूसरा होगा और सीआईएफ नंबर दूसरा होगा। सीआईएफ नंबर में आपको ग्यारह डिजिट का होता है और आईएफएससी नंबर सारे जो कि एक ही होते हैं, सारे जितने कस्टमर होते हैं, जितने ग्राहक होते हैं sbi के, तो सारे एक ही होते हैं जो कि आईएफएससी, ठीक है। और यहाँ सीआईएफ नंबर सबका अलग अलग होता है, ठीक है। और आपको यहाँ कंट्री चूज करने के बाद यहाँ आपको मोबाइल नंबर देना होगा, उसका वो मोबाइल नंबर आपका जो कि bank से रजिस्टर होगा, लिंक होगा वही। और यहाँ आपको ये कह रहा है ट्रांजेक्शन, आपको यहाँ देखिए फुल ट्रांजेक्शन आपको ऑप्शन दे रहा है, full transaction, limit transaction, view transaction. तो आपको क्या करना होगा, फुल ट्रांजेक्शन पर क्लिक करना होगा ताकि आपका फुल ट्रांजेक्शन होगा। ये सब करने के बाद सारा चीज़ देने के बाद कैप्चर डालने के बाद आपको एग्री पर क्लिक करने के बाद सबमिट पर क्लिक कर देना होगा, ये पूरा डिटेल डालने के बाद, ठीक है। तो हमने ऑलरेडी yono sbi हमने बना लिया है, तो हम यूजर आईडी और पासवर्ड डालेंगे तो हमारा लॉगिन हो जाएगा। तो चलिए हम अपना yono sbi को ओपन कर लेते हैं। तो हमने यहाँ से yono sbi को ओपन कर लिया है। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से पेज मिल जाती है और हमने यहाँ से यूजर आईडी और पासवर्ड डालकर लॉगिन कर लिया है और यहाँ सारा चीज़ आपको फ्यूचर मिल जाता है, देख सकते हैं। यहाँ आपको मिल जाती है अकाउंट, डिपॉजिट, लोन, इंश्योरेंस, ये सारे आपको फ्यूचर देखने के लिए बहुत सारे आपको मिल जाते हैं। अब जैसे अगर आप bank में जाते हैं तो उसके लिए आपको स्टेटमेंट मिलता नहीं है, तो आपको लिए क्या करना होगा, यहाँ आपको अकाउंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। तो चलिए हम यहाँ से क्लिक कर देते हैं और जैसे अकाउंट वाले पर क्लिक करते हैं तो नेक्स्ट पेज खुल, उसके बाद हमने यहाँ से yono sbi को ओपन कर दिया। ओपन उसके बाद हमने अकाउंट पर क्लिक किया तो आप देख सकते हैं मेन बैलेंस मिल जाती है, माई डिपॉजिट मिल जाती है, आपका अकाउंट में जो भी है आपका अकाउंट नंबर का लास्ट चार डिजिट मिल जाती है, आपका बैलेंस यहाँ मिल जाती है। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, यहाँ यहाँ हम क्या करेंगे, बैलेंस पर क्लिक कर देंगे। तो चलिए हम यहाँ से बैलेंस पर क्लिक करने के बाद फिर नेक्स्ट पेज खुल जाएगा। अब नेक्स्ट पेज पर खुलने के बाद यहाँ देखिए अकाउंट ट्रांजेक्शन सेंड एनेबल मिल जाती है, तो हम यहाँ ट्रांजेक्शन पर क्लिक कर देंगे। जिसे हम ट्रांजेक्शन पर क्लिक करते हैं तो अब यहाँ से हम स्क्रॉल करते नीचे कर आ जाएंगे और यहाँ देख सकते हैं पूरा आपको जो कि मिल जाती है, जो आपको पासबुक में प्रिंट होगा कि आपने कहाँ पे किया है, किस माध्यम से पे किया है, यूपीआई से पे किया है, कहाँ पर यूपीआई करने के बाद किस अकाउंट यूपीआई में किए हैं, फ्रॉम टू सारा चीज़ आपको मिल जाती है कि कहाँ से कहाँ एक से दूसरे जगह आप किए हैं, ये देख सकते हैं। हमने जो भी ट्रांजेक्शन किया है जहाँ से भी, तो हमारा सारा चीज़ मिल जाती है। तो इस तरह से आप अगर फुल्ली ट्रांजैक्शन आप इस तरह से हिस्ट्री को देख सकते हैं। और इस स्टेटमेंट को download करने के लिए अब आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाती है, तो आप download कर सकते हैं इजीली। तो download करने का एक ऑप्शन लोगो मिल जाती है, यहाँ download वाले पर क्लिक करके आप यहाँ से स्टेटमेंट को download कर सकते हैं। तो हमने आपको पूरा बता दिया कि कैसे आप अपने bank ट्रांजैक्शन को यानी bank statement को download कर सकते हैं। तो I hope ये वीडियो पसंद, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।